हेलो फ्रेंड्स, मैं रंजित GS AAJTAK में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में ये बताने वाला हूं कि BPSC के द्वारा जो cdpo की वैकेंसी निकाली गई है, ठीक है, उसमें पिछले साल जो 2018 में एग्जाम हुआ था उसमें क्या कट ऑफ गया था और उस कट ऑफ के अनुसार आपका Safe Score क्या हो सकता है, ठीक है। तो ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, वीडियो को अंत तक देखें। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, जैसा कि मालूम है आप लोगों को कि BPSC ने हाल ही में कितना 55 पदों के लिए वैकेंसी निकाला है, ठीक है, 55 पदों के लिए वैकेंसी निकाला है और 1 अप्रैल तक इसके फॉर्म भरने का डेट है, ठीक है। तो 1 अप्रैल तक फॉर्म भरने का डेट है, आप लोग फॉर्म अपना भरना सुनिश्चित करेंगे 1 अप्रैल से पहले। और आज मैं जो बताऊंगा कि 2018 में, ठीक है, 2018 में जो वैकेंसी आई थी वो 30 पदों के लिए आई थी और इसके कट ऑफ क्या रहे थे, रिजल्ट कितने आए थे, ये भी मैं बताने वाला हूँ। तो इसी के आधार पर जो कट ऑफ आया था 2018 में जो कट ऑफ आया था उसके अनुसार आपका कितना स्कोर कर लेंगे तो आप सेफ जोन में चले जाएंगे इस बार जो 2021 में cdpo की वैकेंसी आई है उसमें। तो जैसा कि आप लोग को मालूम है कि cdpo की वैकेंसी 2018 में आया था, उसमें 30 पद थे और 30 पद के लिए जो है वो रिजल्ट कितने हुए थे, रिजल्ट हुए थे कितना, 434 स्टूडेंट्स क्वालिफाई किए थे, ठीक है, क्वालिफाई किए थे। जैसा कि आप लोग को मालूम है कि BPSC के नियमानुसार, ठीक है, कितने कुल सीट के 10 गुना, मतलब 30 गुने 10, ये 300 रिजल्ट होना चाहिए था। दोस्तों 2018 में 30 पदों के लिए कितना रिजल्ट आया था, 434 रिजल्ट आया था, 434 स्टूडेंट्स क्वालिफाई किए थे और लगभग 15 गुना रिजल्ट आया था। उसी प्रकार देखा जाए तो 2021 में जो वैकेंसी आया है वो 55 पदों के लिए वैकेंसी है और इसके रिजल्ट लगभग 850 से लेकर के 800 के बीच आने वाले हैं, मतलब पिछले बार से रिजल्ट दोगुना होने वाला है, ठीक है, पिछले बार से रिजल्ट दोगुना होने वाला है। तो पिछले बार जब 30 सीट थे तो इसके लिए कट ऑफ किया गया था, 30 सीट के लिए जनरल का कट ऑफ 98 गया था, ठीक है, जनरल का कट ऑफ 98 गया था, 30 सीट के लिए जनरल का कट ऑफ 98 गया था। वहीं पे अगर बीसी की बात करें तो बीसी का कट ऑफ 95 गया था, ईबीसी का कट ऑफ 92 गया था, ठीक है, ईबीसी का कट ऑफ कितना गया था, 92 गया था। वहीं अगर एससी की बात करें तो इसका कट ऑफ 90 गया था। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग को मालूम है कि BPSC के नियमानुसार cdpo में जो मिनिमम क्वालिफिकेशन का जो लक्ष्य रखा गया है उसमें लक्ष्य रखा गया है कि जो लोग जनरल कैटेगरी में आते हैं अगर उनको 40% मार्क्स आता है ठीक है, मिनिमम 40 परसेंट मार्क्स आता है तभी उसको क्वालिफाई किया जाएगा। अगर वो मिनिमम 40 परसेंट से कम आता है मार्क्स तो उनको क्वालिफाई नहीं किया जाएगा। वहीं ईबीसी को अगर 36.5 प्रतिशत से कम मार्क्स आता है तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। वहीं ईबीसी को 34 परसेंट से कम मार्क्स आता है तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। एससी, एसटी और फीमेल और हैंडीकैप को अगर 32 परसेंट से कम मार्क्स आता है तो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। तो वैसी सिचुएशन में अगर देखा जाए तो BPSC का जो 2018 का पीटी हुआ था उसमें 30 पदों के लिए वैकेंसी थी और कुल रिजल्ट जो है वो 434 आए थे, लगभग 15 गुना रिजल्ट। तो 15 गुना रिजल्ट आने में 30 पदों के लिए कट ऑफ जनरल का 98 गया था, बीसी कैटेगरी का कट ऑफ 95 गया था, ईबीसी कैटेगरी का कट ऑफ 92 गया था और एससी कैटेगरी का कट ऑफ 90 गया था। ठीक है, तो आप अच्छी तरह जान गए कि कट ऑफ 100 पार नहीं किया है। ठीक है, उसी तरह अगर फीमेल की बात करें तो फीमेल में 91 कट ऑफ गया है महिला का, जनरल में जो लोग महिला हैं और उनका कट ऑफ 91 गया है। बीसी में जो महिला है उनका कट ऑफ 89 गया है। ठीक है, और जो लोग ईबीसी में महिला हैं उनका कट ऑफ गया है 85 और जो महिलाएं एससी एसटी कैटेगरी में आती हैं उनका कट ऑफ गया है 80। ठीक है, तो फीमेल अगर 95 कर लेती हैं तो इस BPSC में सिक्योर हो जाएंगी। ठीक है, और मेल 100 प्लस कर लेते हैं तो इस BPSC में सिक्योर हो जाएंगे। तो इस प्रकार से देख रहे हैं कि कट ऑफ जो है 30 सीट में भी, ठीक है, 30 सीट में भी कट ऑफ जो है वो 100 पार नहीं किया है। जैसा कि आप लोग को मालूम था कि इसमें जो है 30 पदों के लिए लगभग चालीस हज़ार स्टूडेंट ने फॉर्म भरा था। तो उसी प्रकार से यहाँ लगभग 40 से पचास हज़ार स्टूडेंट फॉर्म भरेंगे। 55 पदों के लिए 40 से पचास हज़ार स्टूडेंट्स फॉर्म भरेंगे, उससे ज़्यादा नहीं भरेंगे। अब 2018 के कट ऑफ को देखने से, ठीक है, 2018 के कट ऑफ को देखने से ऐसा अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि 2021 में जो BPSC, BPSC CDPO का एग्ज़ाम होगा तो जो लोग 100 के आसपास में रहेंगे, ठीक है, 100 के आसपास में रहेंगे। अब आप कहेंगे कि सर 30 सीट में अंठानवे तो 55 सीट में 100 क्यों? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि BPSC जब आंसर की जारी करता है तो उसमें 4-5 प्रश्न बहुत ही विवादित रहते हैं, ठीक है, और बहुत ही विवादित होने के कारण क्या होता है कि उस पर कमेटी बैठती है, कमेटी के बाद कमेटी जो अपना रिपोर्ट देती है उसके बाद जो होता है या तो कुछ आंसर में परिवर्तन हो जाते हैं या फिर कुछ आंसर ऐसे होते हैं जिनको डिलीट कर दिया जाता है। या ऐसी सिचुएशन में क्या होगा कि आपके 2-3 प्रश्न इधर उधर घसक सकते हैं, ठीक है, तो 2-3 प्रश्न इधर उधर घसक सकते हैं। तो 100 प्लस जो कर लेंगे जनरल कैटेगरी में 2021 में उनका रिजल्ट हो जाएंगे, और महिलाएं 95 प्लस कर लेंगी तो उनका रिजल्ट हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह अगर बीसी, बीसी कैटेगरी की बात करें तो जो लोग 96 प्लस कर लेंगे उनका रिजल्ट हो जाएगा, और यहाँ पे जो 90 प्लस कर लेंगे उनका रिजल्ट हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह से आप देख सकते हैं। तो Safe Score अगर आपको लाना है तो आप 100 प्लस के चक्कर में नहीं रहें। Safe Score करना है तो आपको 110 प्लस करना पड़ेगा। 110 प्लस करेंगे तभी आप सेफ जोन में रहेंगे और आप अपने रिजल्ट के लिए सिक्योर रहेंगे। तभी क्या होगा कि आप एग्जाम देकर आएंगे और मेंस की तैयारी में जी जान से लग जाएंगे। लेकिन अगर 100 के आसपास में रहेंगे तो बहुत सारे कन्फ्यूज़न होता है, बहुत सारे स्टूडेंट के मन में ऐसा आ जाता है कि क्या होगा, रिजल्ट होगा या नहीं होगा। तो उस कन्फ्यूज़न से अगर बचना चाहते हैं तो आपको 100 परसेंट, आपको 100 प्लस नहीं 110 प्लस करना पड़ेगा। और इसके लिए मैंने 2-3 वीडियो पहले ही अपलोड कर चुका हूं, जिसमें मैंने पहले वीडियो में ये बताया है कि आपको कौन-कौन से बुक्स पढ़ना चाहिए cdpo के लिए, किस तरह से तैयारी करना चाहिए। इसके साथ-साथ नेक्स्ट वीडियो जो आया है उसमें मैंने ये भी बताया है कि प्रीवियस ईयर में कहां-कहां से प्रश्न आए हैं और कहां-कहां से आप प्रश्नों को, अ, मतलब सॉल्व कर सकते हैं, कहां कहां किन-किन सब्जेक्ट पर फोकस करके आप 110 प्लस कर सकते हैं। और एक वीडियो ऐसा है जिसमें मैंने cdpo के पूरे जॉब प्रोफाइल के बारे में बताया है। तो डेफिनेट रूप से इन सभी वीडियो को देखिए, आपको लाभ मिलेगा, आपकी तैयारी को मतलब तैयारी करने में काफ़ी सहूलियत होगी। क्योंकि मैं क्या करता हूं कि समय-समय पर आपको गाइडलाइन देते रहता हूं और इस गाइडलाइन को फॉलो करते हैं तो डेफिनेट रूप से आप सक्सेस हो पाएंगे। मैं अपने चैनल पे भी वीडियो रेगुलर अपलोड कर रहा हूं तैयारी से संबंधित, इसलिए आप डेफिनेट रूप से उन सभी वीडियो को देखते रहिए, आपको काफ़ी लाभ मिलने वाला है। दोस्तों, हमें पूरी उम्मीद है कि आप कट ऑफ के एनालिसिस को अच्छी तरह समझ गए होंगे और सेफ जोन क्या है कि आप 2021 में कितना प्रश्न सॉल्व कर लेंगे तो Safe Score हो सकता है, ये भी आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। तो डेफिनेट रूप से ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इस वीडियो का लाभ मिल सके। फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।